हमें डॉक्टरस अपनी महरती भूमी का निवा रहे हैं। एंदौर में CHL हॉस्पिकल के डॉक्टरस ने मिनिमल इंसेंटिव तकनीक के जरिये के कमाल कर रिखाई। डॉक्टरस की पीमने हस्पिताल में फरती मरीज की सपलता पुपवक हार्ट सर्चरी कर मरीज को तीसरे दिन छुटती देती। परंपरागत ओपनार्ट सरजरी जो की जाती है उसमें बोल को काटी जाती है फ्रंट से इसको इस्टरन हम बोलते हैं। और मिनिमली इन्वेजव सरजरी जो हम लोग करते आ रहे हैं और अभी जो हमने करी है इसमें जिफ तीन इंच का चीरा लागाया है और वो पसलियों की बीच में चीरा लागाया है। दाही तरफ निपल की नीचे तीन चार इंच का चीरा लागा कि यह उप्रेशन को अंजाम दिया गया है। पेशेंट की उमर बीच साल की है और इसको फैदाईशी जन्मजात थारे तीन सेंटिमेटर का छेथ था। उससे उसको सांस की तकलिफ थी और काफी तकलिफ है दूसरी भी हो रही थी। तो मिनिमल इस इन्वेजु तकनिक से इस ऑपरेशन को ओपन हाट सेजरी करने के बाद विशेच बात यह रही कि पेशेंट को तीन दिन के अंदर हमने डिश्चार्ज कर दिया। जैसा कि आपको सबको मालूम है कि किसी भी ओपन हाट सेजरी में वेंटिलेटर लगता है और ऑक्सिजन भी लगती है पर ताज्यू की बाद यह है कि इनकी रिकवरी इतनी अच्छी रही कि आप्रेशन के बाद यह बिल्कुल पूरे होश में थे ना तो इनको स्वांस की मे इनकी रिकवरी बहुत फास्ट हुए वैसे तो हम यह सजरी काफी सालों से कर रहे हैं और मिनिमले इंवेजियू तकनिक से पिछले कई सालों में और जिरे-जिरे जैसे यह टेक्निक और अच्छी होगी और हम लोगों का कॉन्फिरेंस का लेवल बढ़ेगा तो यह हम और ज अगर आप पुरे देश में देखा जाए तो सबसे जादा मिनिमले इंवेजियू तकनिक की सजरी बैंगलोर में होती है और बैंगलोर के बाद थोड़े सी हैदराबाद और चैनाई में ज्यादा है उसकी पाद इंदोर का नमबर आतो हम 34 नमबर पर रहे हैं मिनिमले इंव जन करीब करीब 40-45 किलो से 60 किलो की 20 का हो और उसकी उमर भी जो है वो 20 साल से 40-45 साल तक में की जाती है कुछ पेशेंट्स ऐसे भी होते जिनकी कि मुझे साथ से 60 साल के हैं और उनकी बॉडी बहुत फीन है उपीज नहीं है मोटा पर नहीं तो उनको भी हम इस तरह की टेक्निक से कर सकते हैं वहीं डॉक्टर्स की टीम में मरीज के डर और उदासे बुदू करते हुए उसके चहरे पर कुछी वलादी इसके बार मरीज में भी डॉक्टर्स का धन्यवाद किया सर जब मैं मुझे पता चला था कि इसी कुछ प्रोब्लम है मुझे